हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ हिंदी से इंग्लिश कैसे translation करेंगे। तो यहाँ पे मैं बहुत ही बेसिक सेंटेंस आपके लिए लेकर आया हूँ, जिसको आप बिना टेंस सीखे ही कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी चीज़ें समझ में आ सकें। तो आइए शुरू करते हैं। यह एक दुकान है। तो यह, यह के स्पेलिंग क्या होगी? This, T H I S, this है, इज़, दिस इज़। अब फिर क्या है? अ, तो दिस इज़ अ दुकान के लिए shop, S H O P, shop. This is a shop, यह एक दुकान है। यह मेरी किताब है। तो सबसे पहले यह की स्पेलिंग लिखेंगे, फिर इज लगाएंगे, फिर माई मेरी किताब बुक। तो this, T H I S, this is my, मेरी के लिए my book, B double O K, book माने किताब या पुस्तक। दिस इज़ माई बुक। तुम एक बढ़ई हो। तुम एक बढ़ई हो। बढ़ई कैसे कहते हैं? जो कुर्सी बनाता है, मेज बनाता है, उसे क्या कहते हैं? बढ़ई कहते हैं। बढ़ई को इंग्लिश में कारपेंटर कहते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले तुम किस पे लिखेंगे? U Y O U R A R E R, एक के लिए अ, कारपेंटर बढ़ई, C A R P E N T E R. अब जिन बच्चों को कारपेंटर के स्पेलिंग नहीं याद है वो आज लर्न कर लें, ताकि भविष्य में जब भी आपके सामने बढ़ई को लिखना हो तो कारपेंटर आप आसानी से लिख सकें। इसी प्रकार से आपका शब्दकोश भी स्ट्रांग होता जाएगा। नेक्स्ट है, वह एक शेर है। तो वह एक शेर है, तो that, T H A T, that is a lion, L I O N, lion, the that is a lion. अगला है, यह एक अंडा है। दोस्तों अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें, ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। यह एक अंडा है। This, T H I S, this is. अब यहाँ पे अंडा की स्पेलिंग क्या होती है? Egg, E double G, egg. उसके लिए एन लगेगा, उसके पहले ई, फिर अंडा, E double G, egg, egg माने अंडा। This is an egg, यह एक अंडा है। जो वावेल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, उनके अगर कोई शब्द ऐसा है इसका पहला लेटर वावेल है तो उसके पहले अगर एक लगाना है तो उसके लिए एन लगाएंगे, अगर वावेल्स नहीं है तो ए लगाते हैं। जैसे यहाँ उसके पहले क्या था, यहाँ, यहाँ देखो एल था ना, एल हमारा वावेल नहीं है, स्वर नहीं होता है, तो यहाँ पे ए लगाया गया। लेकिन ई हमारा क्या है, वावेल है, स्वर है, तो यहाँ पे एन का प्रयोग किया गया है। दोस्तों इसी प्रकार से जब आप प्रैक्टिस करते हैं ना, प्रैक्टिस इसीलिए आपको परफेक्ट बनाती है। जैसे कहावत है ना, प्रैक्टिस make a man perfect, इसका मतलब यही होता है कि जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके सामने नई नई चीज़ें निकल के आएंगी। तो जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा आप ट्रांसलेशन बनाएंगे, उतने ही ज़्यादा आपकी इंग्लिश स्ट्रांग होती जाएगी। मैं एक लड़का हूँ, तो मैं के लिए आई, उन्होंने बताया है इसके पहले वीडियो में कि आई के साथ में हमेशा हेल्पिंग वर्ब एम का प्रयोग किया जाता है, तो I am, हूँ की हो गई I am, I am a boy, मैं एक लड़का हूँ। यह एक घर है, तो यह के लिए हो जाएगा this, T H I S, this. अब आएगा helping verb is a house या home, H O U S E house. मैं तुम्हारा पिता हूँ, मैं तुम्हारा पिता हूँ, मैं के लिए हो जाएगा आई, और आई के साथ हमेशा हेल्पिंग वर्ब आती है एम, हूँ, I am, I am your, you तुम्हारा के लिए क्या हो जाएगा your, Y O U R your. पिता, पिता के लिए क्या होता है father, F A T H E R father, I am your father, मैं तुम्हारा पिता हूँ। तो इस प्रकार से हमने देखा कि साधारण से हिंदी का जो वाक्य होते हैं उनको आप इंग्लिश में कैसे अनुवाद करेंगे। दोस्तों जब जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाएंगे, रोज़ नए नए सेंटेंस बनाएंगे, वैसे वैसे आपकी ट्रांसलेशन जो है स्ट्रांग होता जाएगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। जहाँ पे कोई समस्या आती है वीडियो में कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। आप आपके पास जो बुक्स होती हैं उनकी भी आप हेल्प ले सकते हैं, आप अपने टीचर से पूछ सकते हैं। लेकिन आपको हिम्मत नहीं हारनी है, आपको लगे रहना है और आप एक दिन देखेंगे कि आपकी इंग्लिश काफ़ी अच्छी हो जाएगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.